जिर अनुपमा के आज के अपसोट में हम देखेंगे कि अनुज और अनुपमा एक मंदीर के सामने खड़े हुए दिखाई देंगे जहां अनुज कहता है कि यहाँ पर दो लोग है जिसके सामने में कभी जूट नहीं बोल सकता है मंदिर का भगवान और दूसरा अनुपमा जिसके बाद अनुज अनुपमा से सिकायत करता है कि उसने इतना बड़ा पागलपन करने से क्यों नहीं रोका जिसके बाद वो उस रात की सच्चाई बताता है जब वहां से आ रहा था और वापस चला गया माया के पास अनुज अनुपमा से बताता है कि उस दिन जब वहां अनुपमा से मिलने के लिए निकलने वाला था तब माया ने उसे रोकने के लिए कमरे का दरवाजा बंद कर दिया था अनुज अनुपमा से कहता है कि माया उसे प्यार करती है और उसका प्यार पागल पन में बदल गया है माया कमरे का दरवाजा बंद करके उल्टी सीधी हरकते करना चालू कर दिया था तब अनुज ने उसे धक्का दिया और अनुपमा से मिलने के लिए निकल पड़ा तब रास्ते में उसे छोटी का कॉल आया और वो वापस भागा वो वहाँ जाके देखा तो छोटी खुन से लद्फ़त रो रही थी और अंदर जाके देखा तो माया बेहोस पड़ी हुई थी अनुच को लगा कि माया उसके धक्के की वज़त से बेहोस पड़ी है वो उसे अस्पताल लेके गया तो वहाँ डाक्टर ने कहा कि माया का बच पाना बहुत मुस्किल है बड़ी मुस्किल से उसे होस आया तो अनुच का नाम लेकर चिलाना सुरू कर दिया ऐसे में माया को जि जानों को लाइक और सब्सक्राइब कर लिजी